ये जो पब्लिक है ये सब जानती है, पब्लिक है।
नमस्ते, Ye Public Hai Sab Janti Hai। आज के इस एपिसोड में आपको उत्तर प्रदेश के पांचवी विधानसभा के बारे में थोड़ा बताएँगे और ये इंटरेस्टिंग लगेगा आपको क्योंकि जितना एक्शन, जितना घटनाएँ उस पांचवी विधानसभा में हुई थी, मेरे ख्याल में उतना किसी भी विधानसभा ने उतनी घटनाएँ होते हुए नहीं देखा है। सिक्सटी सेवन में ऑपोजिशन यूनिटी शुरू हो गई थी किसी न किसी तरह से और उत्तर प्रदेश में इलेक्शन हुआ, उसके बाद वो सरकार पूरी चल नहीं पाई और फिर मध्यावधि चुनाव हुआ सिक्सटी नाइन। सिक्सटी नाइन के चुनाव में उत्तर प्रदेश में उस समय 425 सीट हुआ करती थी, उसमें से कांग्रेस को 211, बीकेडी भारतीय क्रांति दल जो चरण सिंह जी का था उसको नब्बे, नाइन्टी एट और भारतीय जनसंघ को फोर्टी नाइन, उनचास और संयुक्त सोशलिस्ट पार्टी जो सोशलिस्टों का वो था उनको 33 सीट मिली थी। अंतोगत्वा सरकार कांग्रेस ने बनाई। उस समय तक अभी कांग्रेस बटी नहीं थी जब ये इलेक्शन हुआ। इस इलेक्शन का आ, मैं एक एक करके आपको बताता चलूँगा और आपको सुन के इंटरेस्टिंग लगेगा कि ये पहला, पहली बार ऐसा हुआ कि पांचवी विधानसभा में पांच सात अलग-अलग समय पे अलग-अलग सरकार रही। मतलब मैं प्रेसिडेंट रूल को भी एक तरह की सरकार ही मान रहा हूं। तो सात तरह की सरकारों ने पांचवी विधानसभा में उत्तर प्रदेश को गवर्न किया था। सबसे पहले सीबी गुप्ता जी आए। सीबी गुप्ता 26 जनवरी 1969, 26 जनवरी 1969 से 17 फरवरी 1970 तक रहे। लेकिन नवंबर 1969 में कांग्रेस स्प्लिट हो गई। इंदिरा गांधी के ने उसको स्प्लिट हो गई थी। एक कांग्रेस ओ कहलाया और एक कांग्रेस आर कहलाया, जो इंदिरा, इंदिरा कांग्रेस थी उस समय। फिर 18 फरवरी 1970 जब सीबी गुप्ता साहब हट गए से 10 अक्टूबर 1970 तक चौधरी चरण सिंह की अगुवाई में भारतीय क्रांति दल की सरकार बनी। बाकी लोगों ने उनको सपोर्ट किया। फिर तीसरा ऑप्शन आया पहली अक्टूबर 1970 से 18 अक्टूबर 1970 तक प्रेसिडेंट रूल लगा, 18 दिन का। फिर 18 अक्टूबर 1970 से 3 अप्रैल 1971 तक त्रिभुवन नारायण सिंह, टीएन सिंह साहब की सरकार बनी। मैंने इसके बारे में ऑलरेडी आपको एक एपिसोड में बता चुका हूं। अब वो चुनाव इसलिए हरदम याद रखा जाएगा उत्तर प्रदेश की सियासत में कि त्रिभुवन नारायण सिंह जी को विधानसभा पहुँचाने के लिए बाबा ने, महंत अवैधनाथ जी ने उस समय अपनी सीट खाली की थी मानीराम से और वहाँ से जाके टीएन सिंह साहब इलेक्शन लड़े थे। इनके विरुद्ध कांग्रेस ने रामकृष्ण द्विवेदी को उतारा था और रामकृष्ण द्विवेदी वो इलेक्शन जीत गए थे और फिर टीएन सिंह साहब को 3 अप्रैल 1971 को इस्तीफा देना पड़ा था। जब टीएन सिंह साहब ने इस्तीफा दिया तो उसके बाद 4 अप्रैल 1971, 1971 से 12 जून 1973 तक कमलापति त्रिपाठी जी उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर बने और ये फिर कांग्रेस आर मतलब इंदिरा कांग्रेस के नुमाइंदे के रूप में यहाँ के चीफ मिनिस्टर बने। और कमलापति त्रिपाठी जी उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर एक ही बार बने, उसके बाद वो सेंटर में मंत्री बन गए थे। अच्छा, इनको फिर हटना पड़ा क्योंकि पीएसी विद्रोह हो गया था, मैं उसके बारे में बताऊँगा। 13 जून 1973 में से 8 नवंबर 1973 तक फिर से प्रेसिडेंट रूल लगा, राष्ट्रपति शासन लगा। फिर 8 नवंबर 1973 में हेमवती नंदन बहुगुणा जी ने उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर का कार्यभार संभाला एज कांग्रेस, जो इंदिरा कांग्रेस थी उसके नुमाइंदे के रूप में, और ये 4 मार्च 1974 तक चला। उसके बाद छठे विधानसभा का इलेक्शन हुआ, उसमें कांग्रेस जीत गई और फिर 4 या 5 मार्च 1974 से हेमवती नंदन बहुगुणा जी मतलब छठी विधानसभा के कांग्रेस के चीफ मिनिस्टर हुए। ये जो मैं आपसे इसलिए ये बता रहा था कि ये जो विधानसभा थी, पांचवी विधानसभा जिसका इलेक्शन 1969 में हुआ था, ये संयुक्त विधायक दल की सरकार बनी थी। और ये एक्सपेरिमेंट पूरे देश में चल रहा था, जहाँ पे समाजवादी लोग, जनसंघ वाले लोग, स्वतंत्र पार्टी के लोग, कांग्रेस, ये सब लोग एक एक फ्रंट पे इकट्ठा हो रहे थे। ये ये विधानसभा इसलिए भी याद की जाएगी कि टीएन सिंह साहब जो किसी हाउस के मेंबर नहीं थे और उनको उत्तर प्रदेश का चीफ मिनिस्टर बनाया गया था, वो as as a sitting chief minister वो इलेक्शन हार गए थे। ये इसलिए भी याद किया जाएगा कि सात अलग-अलग समय पे अलग-अलग तरह की सरकारें थी। ये इसलिए भी याद किया जाएगा कि पांचवी विधानसभा में पाँच चीफ मिनिस्टर बने। आपको फिर से याद दिला दूँ जल्दी से, मैंने ऊपर बोल दिया था, सीबी गुप्ता साहब, चौधरी चरण सिंह साहब, टीएन सिंह साहब, कमलापति त्रिपाठी जी और हेमवती नंदन बहुगुणा जी, पाँच चीफ मिनिस्टर इस विधानसभा में बने। और कांग्रेस, बीकेडी, कांग्रेस ओ और कांग्रेस आर, ये चार अलग-अलग पार्टी ने रूल किया। वैसे आप सुने होंगे कभी, लेकिन चार अलग-अलग पार्टी ने। एक और वजह से ये याद किया जाएगा कि 1971 की पाकिस्तान की लड़ाई जिसमें बांग्लादेश का उदय हुआ, वो भी इसी पीरियड में लड़ी गई थी और उस समय उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर कमलापति त्रिपाठी जी थे, उन्होंने बखूबी इस प्रदेश को चलाया था। ये एक वजह से और याद किया जाएगा, ये वही कार्यकाल है जिसमें कमलापति त्रिपाठी जी को इस्तीफा देना पड़ा था पुलिस विद्रोह के कारण। अगर आपको याद हो 1973 का मई 1973 का पीएसी विद्रोह जिस जो बड़ा हो गया था, और वो विद्रोह के कारण भी उस समय थे और उसमें बताए गए थे इन लोगों की को रख, बहुत खराब ढंग से रखा जाता था, रहने की स्थितियाँ खराब थी, अफसरों के घर में काम कराए जाते थे, इस तरह की ड्यूटी कराई जाती थी और मतलब ये सारे उनका डिसकंटेंटमेंट था जो धीरे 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 वो गुस्सा मई 1973 में हुआ था। सेना को बुलाना पड़ा था उस पीएसी विद्रोह को दबाने के लिए और लोग मरे थे, उसमें गोली चली थी और लोग मरे थे और बहुत से मुकदमे हुए थे। एक राय साहब आजमगढ़ के जो पीएसी विद्रोह वाले थे, अभी उनकी पिछले साल मृत्यु हुई, बहुत साल हो तभी से वो आते जाते रहते थे घर पे भी मेरे। ये मैंने आपको सिर्फ इसलिए बताया कि कभी-कभी लगता है कि ये वाला बहुत इवेंटफुल है, ये वाला बहुत इवेंटफुल है। मुझे ऐसा लगता है जब मैं पूरी नजर डालता हूं कि फिफ्थ विधानसभा से ज्यादा इवेंटफुल कुछ नहीं था। जब फिर से इलेक्शन हुआ 1974 में, तो उस बार एक, एक मतलब मैं इसके साथ खत्म करूंगा, आपको सुन के ताज्जुब होगा कि पांचवी विधानसभा के मुकाबले तीनों जो मेजर पार्टियां थी, कांग्रेस जो पिछली विधानसभा में 211 थी, मतलब पांचवी में, छठी विधानसभा में 1974 में उसके मेंबर हो गए 215, 425 थे, 213 पे सरकार बनती थी, इनके हो गए 215, चार सीटें बढ़ी। बीकेडी भारतीय क्रांति दल जो चौधरी चरण सिंह साहब का था, जिसके पांचवी विधानसभा में 98 मेंबर थे, उसके छठी विधानसभा में 106 मेंबर हो गए, 8 मेंबर बढ़ गए। भारतीय जनसंघ जिसके पांचवी विधानसभा में 49 मेंबर थे, 49, उसके छठी विधानसभा 1974 में 61 मेंबर हो गए, 61, 12 मेंबर बढ़ गए। मैं सिर्फ कहना यह चाह रहा हूं कि तीनों ने अपने अपने एमएलए बढ़ाए, लेकिन अल्टीमेटली सरकार कांग्रेस की ही बनी थी। अ, उत्तर प्रदेश आज एक बार फिर बिल्कुल मतलब फोकस में है, पूरे देश की नजरें यहाँ हैं, अ, पूरा देश देख रहा है कि उत्तर प्रदेश के चुनाव के जो नतीजे हो, होने जा रहे हैं वो केवल दल विशेष नहीं, शायद इस देश के आने वाली राजनीति को तय करने के लिए इंपॉर्टेंट होगा। और केवल इस देश की राजनीति नहीं, बहुत से ऐसे राजनीतिज्ञ, ऐसे पॉलिटिशियंस, उनका फ्यूचर भी डिपेंड, भी डिसाइड होने जा रहा है। नरेंद्र मोदी सिंह जी अपना एक तरह से वो एक एज के हो गए, वो एक लंबी इनिंग खेल चुके हैं, पिछले 25-30 वर्ष से चीफ मिनिस्टर या प्राइम मिनिस्टर के पद पर रहे हैं, लेकिन अब उनके सक्सेसर के रूप में बहुत से नाम लिए जा रहे हैं, उसमें अमित शाह जी और योगी जी का नाम प्रमुखता से लिया जा रहा है। ये इलेक्शन फिर डिसाइड करेगा कि अगर डिसाइसिवली योगी आदित्यनाथ जी इसको जीतते हैं और फिर से बीजेपी की सरकार बनती है, तो इसमें कोई दो राय नहीं कि योगी आदित्यनाथ जी, अ, अमित शाह साहब से आगे रहेंगे as successor of, uh, Modi ji.
तीसरा यह है कि इस इस इलेक्शन में एक दो लोगों का और अखिलेश यादव जी के लिए मुझे इसलिए बहुत खतरा नहीं लग रहा, वो हारे चाहे जीते, तो एक अगर वो हारते, मान लीजिए थोड़ी देर के लिए अगर सपा के कम सीट भी आती है तो ये नहीं होने जा रहा कि कोई दस सीट आए। वो इस समय बिल्कुल फाइट में है, वो सरकार बनाने के आसपास है, अगर अगर कुछ ऐसा भी होता है तो दो चार पाँच सीट से उनसे उनकी हार होगी तो वो एस्टेब्लिश्ड है। मायावती जी के लिए जरूर इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब इलेक्शन शुरू हुआ तो उस समय ऐसा लग रहा था बीएसपी की कम सीटें आएँगी, लेकिन अब जैसे जैसे इलेक्शन आगे बढ़ता जा रहा है ऐसा लग रहा है कि जो, क्योंकि एक एक थ्योरी ये चल रही है कि समाजवादी पार्टी ने अपने वोट मोर और लेस कंसोलिडेट कर लिए हैं, अब जो भी होगा उसमें कुछ बढ़ेगा। बीजेपी अभी तक अपने वोट कंसोलिडेट नहीं कर पाई है और बीएसपी और कांग्रेस को जो भी वोट अब और बढ़ाएगी, जो भी उसके अपने बेस वोट के अलावा, वो कांग्रेस के वोट के ऊपर ही डाका डाल रही है, तो माफ कीजिएगा, वो बीजेपी के वोट के ऊपर ही डाका डाल रही है। तो अब जो भी वोट बीएसपी के बढ़ते हैं और बीएसपी की जो सीटें आती हैं वो कहीं ना कहीं बीजेपी का नुकसान हो रहा है। तो मुझे ऐसा लगता है कि जो इनिशियली बीएसपी की स्थिति थी उससे बेहतर हुई है और मायावती जी के लिए भी ये इंपॉर्टेंट होगा कि वो कितनी सीट और ला पाती हैं, क्योंकि अभी भी उनमें इलेक्शन को जिताने की या इलेक्शन में कितनी सीट जिताने की कितनी कुवत है, ये इस पे पता लगेगा। कांग्रेस के लिए इंपॉर्टेंट इसलिए है कि वो एक तरह से प्रियंका गांधी की लीडरशिप का पता लग जाएगा कि अगर प्रियंका गांधी जी आ, सीट से ज्यादा इन टर्म्स ऑफ परसेंटेज अगर कांग्रेस के वोट बढ़ा पाती हैं तो वो उनके लिए एक बड़ी भारी सफलता होगी। लेकिन अगर वो न परसेंटेज बढ़ा पाई और न सीट बढ़ा पाई तब उनकी नेतृत्व पे भी प्रश्न चिन्ह जरूर लगे। आज के लिए सिर्फ इतना ही। अगली बार फिर से ये पब्लिक क्या कहती है मैं कोई नई बात नहीं।
ये जो पब्लिक है ये सब जानती है, पब्लिक है।